हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको एक नए तरह का डिज़ाइनर डबल बॉर्डर बनाना सिखाऊंगी। इसके लिए मैंने आपको जितने फंदे लेने हैं आप ले लीजिए। मैं यहाँ पे सैंपल बता रही हूँ तो मैंने उस हिसाब से फंदे लिए हुए हैं। और ये मैंने Wool ली हुई है, ये मेरी थोड़ी सी मोटी Wool है तो बॉर्डर जो है मैं चार नंबर पर बनाऊंगी। चार नंबर पर हम कैरेज का जो नंबर है उसको सेट कर देंगे, धागा लगाएंगे, चलाएंगे। अपनी चौड़ाई के हिसाब से आप सलाइयाँ डिसाइड करेंगे। मैं यहाँ पे तीस सलाइयों का बना रही हूँ, डबल बॉर्डर है तो ये पंद्रह सलाइयों का हो जाएगा। अब ये जो हमारे पीछे वाली नीडल्स हैं इनको हम आगे की तरफ कर लेंगे और पंद्रह सलाइयाँ जो हूँ मैं ऐसे ही प्लेन प्लेन पहले बनाऊंगी। एक, तीन, पंद्रह सलाइयाँ बना ली है मैंने। अब यहाँ पर तीन नीडल का आप गैप करेंगे, फोर्थ वाले से फंदा निकालेंगे, इसमें डालेंगे, इधर से इधर का फंदा भी आप वापस इधर ही डाल देंगे। इसी तरह से फिर हम तीन नीडल का गैप करेंगे, इधर से उधर फंदे जो हैं इसमें हम डालेंगे। ये तीन नीडल का गैप, एक दो तीन, तीन और फोर्थ वाला फंदा जो है वो फिफ्थ में और सिक्स वाला फंदा भी हम फिफ्थ में डालेंगे। इसी तरह से तीन तीन नीडल का गैप करते जाएंगे। तो ऐसे डिज़ाइन को जो है हम कंटिन्यू करेंगे। नीडल आगे की तरफ कर लेती हूँ जिससे ये फंसे ना, पीछे वाली पीछे की तरफ ही रहेंगी। इसको फिर हम एक बार चलाएंगे। एक बार चलाने के बाद अब ये देखिए जो हमारी हमने फंदा इधर से उधर ट्रांसफ़र किया था उस नीडल को हम आगे की तरफ करेंगे। फिर कैरेज का पीछे की तरफ कर देंगे। कैरेज को फिर दो बार चलाएंगे, एक दो बार चलाने के बाद फिर कैरेज का हुक आगे की तरफ कर देंगे और फिर इसको हम एक बार चलाएंगे। यही सेम प्रोसेस जो है हमें रिपीट करना है। यहाँ से जो हमारी निडल थी आगे की तरफ जो हमने की थी वही निडल जो है आपको आगे की तरफ करनी है। और कैरेज का हुक जो है पीछे करके दो बार कैरेज चलाएंगे और फिर कैरेज का हुक आगे कर देंगे, एक बार चलाएंगे। पंद्रह सलाइयाँ मैंने नीचे चलाई हैं और एक बार में हमारी तीन सलाइयाँ चल जाती हैं, यानी कि पांच बार मुझे डिज़ाइन जो है ऊपर बनानी है। एक बार बन गई है मेरी डिज़ाइन, अब चार बार ऐसे ही सेम मैं बना लूँगी।
दो बार चला लिया। दो बार चलाने के बाद कैरिज का हुक फिर आगे की तरफ कर देंगे और वही सेम प्रोसेस आपको जो है रिपीट करना है। जो हमारी बीच वाली निडल है उसको हम आगे की तरफ करते जाएंगे जहाँ से फंदे निकाले थे। दो बार बन के ये डिज़ाइन, अब तीन बार मैं और बनाकर फिर आपको दिखाती हूँ बॉर्डर किस तरह से आएगा। ये देखिए पांच बार मैंने डिज़ाइन को बना लिया है, सेम प्रोसेस रिपीट करके। ये देखिए एक दो तीन चार पाँच। अब जो हमारी पीछे वाली निडल्स हैं इनको हम आगे की तरफ कर देंगे और कैरेज को हम दो बार चलाएंगे। एक दो, दो बार चलाने के बाद फिर जो है हम यहाँ से हुक और अपना वेट निकाल देंगे और सारे फंदे जो हैं वो डाल देंगे जैसे डालते हैं, एक एक फंदा छोड़ छोड़ के। ये देखिए एक फंदा छोड़ दिया है, दूसरे में डाला मैंने। इसी तरह से लास्ट तक जो है वो आप डालते चले जाएंगे। सारे फंदे डाल दिए हैं। अब हम अपना रॉड डालें, रॉड लगाएंगे और वेट लगाएंगे। इसके बाद स्वेटर हम जिस नंबर पे बनाते हैं अपने सात और आठ के बीच में, मैं ऊन के हिसाब से इसको साढ़े सात पर सेट कर दे रही हूँ। कैरिज का नंबर बॉर्डर बन गया है। अब दिखाती हूँ किस तरह से ये आपका बॉर्डर बनकर आया है। थोड़ा सा चला लेती हूँ मैं इसको। ये देखिए इस तरह से ये आपका बॉर्डर बनकर आएगा।